SATYAM NEWS WEB TV की दुनिया में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। आज गुरुवार को क्या है उत्तर प्रदेश के BHADOHI जिले की खबरों में। सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। मैं हूं नसीर कुरैशी। आइए नजर डालते हैं आज की फटाफट खबरों पर। राज्य निर्वाचन आयोग ने मतदाता सूची तैयार करने की हरी झंडी दे दी है। इसके बाद गांव की सरकार बनाने को लेकर आतुर चुनावी बिगुल भी फूंकने में जुट गए हैं। ग्राम प्रधान पद का चुनाव लड़ने की तैयारी कर चुके ऐसे लोगों की सक्रियता अब गांव में बढ़ गई है। नमस्ते पावलगी जैसे अंदाज प्रधानी चुनाव में चाहत रखने वालों के बीच काफी बढ़ गई है। उधर भदोही जिले में भी जिलाधिकारी राजेंद्र प्रसाद ने मतदाता सूची तैयार करने के कार्यक्रम की घोषणा करते हुए बीएलओ व पर्यवेक्षण अधिकारियों की तैनाती कर दी है। मतदाता सूची कार्यक्रम की निगरानी अब अपने अपने तहसील में एसडीएम करेंगे। उधर इसके लिए भदोही जिले का निर्वाचन कार्यालय भी मुस्तैद हो गया है। इन्हीं सब मुस्तैदियों को देखते हुए प्रधानी पद के चुनाव लड़ने की लालसा रखने वाले भावी प्रत्याशी अपने वर्तमान प्रधान को चित्त करने की नीयत से अपने करीबियों के साथ पहुंचकर जिला मुख्यालय पर ग्राम सभा में विकास कार्यों की धांधली सहित अन्य आरोप लगाकर घेरना शुरू कर दिए हैं। बुधवार को धान के खेत की मेड़ पर पीलर लगाने को लेकर जमकर मारपीट हुई है। दो पक्षों के बीच हुई मारपीट की यह घटना भदोही शहर कोतवाली इलाके के रया गांव के सरोज बस्ती का है, जहां मंगलवार की शाम से ही इस जमीनी विवाद की शुरुआत हो गई थी। पहले महिलाओं में विवाद हुआ, उसके बाद बुधवार की सुबह दोनों पक्षों के पुरुष सदस्य आपस में भिड़ गए। एक पक्ष का आरोप था कि उसके धान के खेत की मेड़ पर दूसरा पक्ष मकान बनवाने के लिए पीलर लगवा रहा था। विरोध करने पर मारपीट हो गई। यह मारपीट सुरेश सरोज व विनोद सरोज के परिवार वालों के बीच हुआ है। मारपीट से इलाके में हड़कंप मच गया। इस मारपीट में विनोद सरोज, मनोज, अनिल, श्याम बहादुर व संजय सरोज को चोटें आई हैं। सभी का उपचार महाराजा बलवंत सिंह राजकीय चिकित्सालय में कराया गया। भदोही शहर कोतवाली इलाके के सररोही कैथेपुर गांव में एक युवक घायल व बेहोशी की हालत में पड़ा पाया गया।
ग्रामीणों ने इसकी सूचना पुलिस को दी, जहां घायल युवक का इलाज रसपुरा स्थित एक निजी अस्पताल में कराया गया। होश आने पर युवक ने अपना नाम राम प्रकाश यादव व पिता का नाम कालिदास यादव बताया तथा असनाव पुलिस चौकी क्षेत्र के उधवा माफी गांव का निवासी बताया है। बताया कि वह नासिक में ट्रक चालक है और नागपुर से औराई चौराहे पर पहुंचा था, जहां अपने एक रिश्तेदार के साथ औराई के एक ढाबे पर खाना खाया और बोलेरो से चला। उगापुर तक सब ठीक ठाक था, लेकिन उसके बाद वह बेहोश हो गया, जहां वह कैथीपुर में घायल अवस्था में पाया गया था। उसके हाथ में चोटें लगी थी तथा साथ में मौजूद सामान गायब था। परिजन भी सूचना मिलने के बाद अस्पताल पहुंचे। गत दिनों BHADOHI जिले के औराई इलाके के उगापुर हवाई पट्टी अतिक्रमण मामले में पुलिस ने तीन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। बता दें कि शासन के निर्देश पर एसडीएम औराई अतिक्रमण हटाने पहुंचे थे, जहां कई पक्का अतिक्रमण पाया गया था और उसे जेसीबी से ढहा दिया गया था। इसी मामले में औराई एसडीएम ने कुरौना निवासी उमाकांत शर्मा सहित दीपक बिंद व शिव प्रसाद बिंद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया। उधर मुकदमा दर्ज होते ही औराई पुलिस ने इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया है। भदोही कोतवाली व मोड़ पुलिस चौकी को शराब तस्करी के मामले में बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। सैंतीस लाख रुपए की बॉम्बे स्पेशल व्हिस्की शराब पुलिस ने बरामद की है। अरुणाचल प्रदेश से इस अवैध शराब का कनेक्शन भदोही से जुड़ा है। इस संबंध में पुलिस अधीक्षक राम बदन सिंह ने कोतवाली भदोही में प्रेस वार्ता करते हुए जानकारी देते हुए कहा कि लाखों रुपए की कीमत की शराब के साथ चालक को भी गिरफ्तार किया गया है। शराब का खेप मोड़ क्षेत्र के नरोत्तमपुर में उतारा जा रहा था, तभी पुलिस ने पहुंचकर चालक को दबोच लिया और शराब का खेप बरामद कर लिया। तभी कोचिया का शैलेंद्र दुबे, आशीष चौहान, कंसरायपुर रसपुरा भदोही का विपिन मिश्रा नरोत्तमपुर में शराब की खेप को खाली करा रहे थे। पुलिस को देखते ही यह तीनों फरार हो गए। शराब सहित वाहन की कीमत बावन लाख रुपया आकी गई है। इस अवैध शराब को बरामद करने में निरीक्षक चित्रकूट पुरी, उप निरीक्षक सुनील यादव, संतोष कुमार राय आदि पुलिसकर्मी मौजूद रहे। इस टीम को नगद पुरस्कार से पुरस्कृत करने की पुलिस अधीक्षक ने घोषणा की।
भदोही जिले के अभोली ब्लॉक के बौरी बोझ ग्राम सभा के प्रधान के निधन के बाद ग्राम सभा की सीट रिक्त थी, जहां जिलाधिकारी के निर्देश पर उप जिलाधिकारी आशीष कुमार मिश्रा ने बुधवार को ब्लॉक सभागार में सदस्यों की बैठक बुलाई और हाथ उठाकर चुनाव कराया, जिसमें प्रधान पद के लिए राधे श्याम व सुरेश कुमार ने चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की, जहां दोनों पक्षों से एसडीएम ने अलग-अलग हाथ उठवाया, जिसमें राधे श्याम को जहां सात मत, वहीं सुरेश कुमार को पांच मत मिले हैं और इस प्रकार नए प्रधान के रूप में राधे श्याम को नामित कर दिया गया। बता दें कि तेरह सदस्यों में से बारह सदस्य मौजूद थे। पूर्व प्रधान के समर्थकों में मायूसी देखी गई। इस मौके पर अच्छेलाल, राजकुमार आदि मौजूद रहे। भदोही जिला मुख्यालय सरपतहा स्थित न्यायालय का नया भवन बनकर पूरी तरह तैयार है। माना जा रहा है कि न्यायालय का कामकाज 19 सितंबर को नए भवन में चालू हो सकता है। इसके लिए पूरी तरह तैयारियां की जा चुकी हैं। हालांकि नई जगह पर सबसे ज्यादा परेशानी अधिवक्ताओं को हो रही है। ऐसा ही कुछ नज़ारा उस वक्त देखने को मिला जब बस्ता रखने को लेकर नए न्यायालय भवन के समीप अधिवक्ताओं में जगह चयन को लेकर होड़ मची रही। दीवारों पर अधिवक्तागण अपने अपने नाम अंकित करते देखे गए। बता दें कि अभी तक अधिवक्ताओं के बैठने के लिए किसी तरह का इंतजाम नहीं किया गया है, जिससे अधिवक्ताओं के सामने भारी दुश्वारियां खड़ी हैं। भदोही तहसील अंतर्गत विभिन्न ग्राम सभाओं के तालाबों को मत्स्य पालन के लिए 10 वर्षीय पट्टे पर दिए जाने की कार्रवाई का शिविर कैंप भदोही तहसील पर आयोजित किया गया। इस संबंध में एसडीएम भदोही आशीष कुमार मिश्रा ने बताया कि 126 लोगों ने इस शिविर में भाग लिया। आपको बता दें कि मत्स्य पालन के लिए 10 वर्षीय पट्टे पर तालाब को दिया जाता है, जिसका निर्णय एसडीएम भदोही आशीष कुमार मिश्रा को लेना है। पट्टा दिए जाने वाले तालाब का लेखपाल व कानून गो निरीक्षण भी कर चुके हैं। भदोही तहसील में आयोजित इस कैंप में मत्स्य विभाग के अधिकारी, नायब तहसीलदार व सभी लेखपाल व कानूनगो मौजूद रहे। भदोही जिले के सुरियावां विकासखंड के सिहरहा गांव में बुधवार को उप जिलाधिकारी आशीष कुमार मिश्रा के निर्देश पर उचित दर विक्रेता दुकान का चयन किया गया। सिहरहा में 11 स्वयं सहायता समूह एक्टिव थे, लेकिन कोटा चयन प्रक्रिया में चार स्वयं सहायता समूह का आवेदन प्राप्त हुआ था, जिसमें साईं बाबा, शेख मंसूरी, प्रगति व ज्योति सहायता समूह शामिल थे, लेकिन कोटे की जिम्मेदारी साईं बाबा सहायता समूह को ही मिल सकी। एडीओ पंचायत राजनाथ ने बताया कि कुल 409 मत पड़े थे, जिसमें सबसे ज्यादा मत साईं बाबा सहायता समूह को मिले हैं। इस मौके पर कोटा अध्यक्ष सुमन तिवारी, प्रीति दुबे व सचिव अंतिमा मौजूद रहीं। भदोही जिला मुख्यालय पर पहुंचकर उत्तर प्रदेश स्वर्णकार संघ ने गोपीगंज के काली महाल स्थित प्राथमिक विद्यालय की बदहाली व डीग विकासखंड के आनापुर ग्राम सभा में घरों के ऊपर लटक रहे जर्जर विद्युत तार को हटवाए जाने की मांग को लेकर जिलाधिकारी को पत्र सौंपा है। संघ के संतोष वर्मा, मुकेश स्वर्णकार व आनंद सोनी ने डीएम को पत्र सौंपते हुए कहा कि नगर पालिका परिषद गोपीगंज के वार्ड नंबर 22 काली महाल स्थित प्राथमिक विद्यालय में 200 से ज्यादा बच्चे शिक्षा ग्रहण करते हैं, लेकिन यह विद्यालय शासन की उपेक्षा का शिकार है। दिव्यांग सुलभ शौचालय जैसी भी सुविधा नहीं है। भवन काफी जर्जर है, जो कभी भी हादसे का जो कभी भी हादसे का सबब बन सकता है। इसी तरह कहा गया कि डीग विकासखंड के आनापुर ग्राम सभा के कई घरों के ऊपर से जर्जर विद्युत तार गया हुआ है, जिससे लोग अपने मकान के छतों पर नहीं जा पा रहे हैं। जर्जर विद्युत तार को हटवाए जाने की स्वर्णकार संघ ने मांग की है। भदोही शहर के इंदिरा मिल ओवरब्रिज का सर्विस लेन वैसे तो दोनों तरफ क्षतिग्रस्त है, लेकिन एक तरफ का सर्विस लेन बेहद बदतर हालत में है, जिससे एक लेन से ही वाहनों का आना जाना लगा रहता है और जाम के हालात उत्पन्न हो जाते हैं। इस जाम में फंसकर लोग घंटों कराहते रहते हैं, जबकि इंदिरा मिल शहर का एक प्रमुख चौराहा है और कई हॉस्पिटल हैं। इस भीषण जाम में एम्बुलेंस सहित बेहद जरूरी कामों से जाने वाले लोग जाम में फंस जाते हैं। कभी-कभी तो घंटों जाम लग जाता है। सर्विस लेन की हालत बद से बदतर हो गई है, जिससे आए दिन इंदिरा मिल पर जाम लगा रहता है। बीएड में एससी एसटी छात्र छात्राओं की फीस बढ़ोतरी को लेकर पासी समाज रजवाड़े बैंक महासभा पासी सेना ने बुधवार को भदोही जिला मुख्यालय पर पहुंचकर प्रदर्शन करते हुए बढ़े हुए फीस को वापस लिए जाने की मांग की है। पासी सेना के जिला अध्यक्ष घनश्याम पासी के नेतृत्व में पहुंचे बड़ी संख्या में कार्यकर्ताओं ने समाज कल्याण निदेशक पर निशाना साधा। मुख्यमंत्री के नाम संबोधित पत्र डीएम को सौंपा है। कहा कि समाज कल्याण निदेशक की ओर से एससी एसटी छात्र छात्राओं को बीएड करने से रोकने के लिए यह एक साजिश है। अगर शीघ्र पुरानी व्यवस्था लागू नहीं की गई तो पासी सेना बड़ा आंदोलन करेगी।
भदोही नगर पालिका के मोहल्ला आलमपुर नई बस्ती वार्ड 11 के रहवासियों ने नगर पालिका परिषद भदोही पर पहुंचकर एक पत्र सौंपते हुए मोहल्ले की सड़कों पर हुए जल जमाव व खुले चेंबरों को ठीक कराए जाने की मांग की है। कहा कि बार बार सभासद से भी शिकायत की गई, लेकिन हर बार मोहल्ले वासियों की बातों को अनसुना कर दिया गया। कहा कि भीषण गंदगी व जलजमाव से यहां के रहवासियों को भारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है।
आलमपुर में बस्ती वार्ड नंबर ग्यारह। और ये सीवर जो है कि चैम्बर बैठा हुआ है और गंदगी इतनी है, पानी पास नहीं हो रहा है, नाली का पानी और चैम्बर भरा हुआ है। और हम लोग सफाई के लिए हम लोग नगर पालिका में आए हुए हैं, ये पत्र दे रहे हैं कि हम लोगों की मांग है कि सफाई की जाए और चैम्बर जो बैठा हुआ है जगह जगह खराब हुआ है उसका रिपेयर किया जाए।
समूह ख व ग की भर्ती प्रक्रिया में बदलाव को लेकर बुधवार को छात्र युवा संघर्ष समिति व आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने महामहिम राज्यपाल को संबोधित एक पत्र भदोही जिलाधिकारी राजेंद्र प्रसाद को सौंपा है। कहा कि भर्ती प्रक्रिया में सरकार जो बदलाव करने जा रही है, पाँच साल की कठिन संविदा सेवा के दौरान कर्मियों का मानसिक रूप से उच्चाधिकारियों द्वारा शोषण होगा। कहा कि सरकार का यह फैसला अन्यायपूर्ण है। इस फैसले से समूह ख व ग की प्रतियोगी परीक्षार्थियों का भविष्य गर्त में चला जाएगा। इस मौके पर आप जिलाध्यक्ष मनोज गुप्ता, संदीप यादव, बल्ला, अशोक यादव सहित आदि लोगों ने पत्र सौंपने के बाद प्रदर्शन किया। भदोही जिले के ज्ञानपुर विकास खंड के बड़वापुर कंपोजिट विद्यालय में ओजोन दिवस के मौके पर 11 पौधों का रोपण किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि अशोक गुप्ता रहे। साथ ही अध्यापक विजय प्रताप, रामलाल यादव, ग्राम प्रधान शिवनाथ यादव व क्षेत्रीय वन अधिकारी आदि मौजूद रहे। इस मौके पर मुख्य अतिथि ने कहा कि 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। मनुष्य की रक्षा करने में ओजोन परत एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस मौके पर बड़वापुर कंपोजिट विद्यालय पर 11 पौधों का रोपण किया गया। भदोही विकासखंड के ग्राम सभा सोनहर महुआ पट्टी के ग्रामीणों ने जिलाधिकारी को शपथ पत्र सौंपते हुए ग्राम सभा के सरकारी धन में बंदरपाट व धांधली किए जाने का आरोप लगाते हुए जांच कराए जाने की मांग की है। शिकायतकर्ताओं में राजन गिरी, श्यामलाल, जयलाल यादव, सुरेंद्र यादव, विनोद कुमार आदि मौजूद रहे।
साथ ही पत्रकार को फर्जी मुकदमे में फंसाए जाने का विरोध दर्ज कराते हुए भदोही जनपद पुलिस अधीक्षक को एक पत्र सौंपते हुए पत्रकार को फर्जी मुकदमे में फंसाए जाने व जांच कराते हुए मुकदमे से नाम निकलवाए जाने की मांग पत्रकारों ने की है। बुधवार को पत्रकार अमृतलाल, रविशंकर मिश्रा, शरद बिंद, दिनेश यादव, आशीष सिंह, नागेंद्र दुबे, विष्णु दुबे आदि पत्रकारों ने पुलिस अधीक्षक राम बदन सिंह को एक पत्र सौंपा है। कहा कि दुर्गागंज थाना इलाके के शेरपुर निवासी पत्रकार अशोक कुमार मौर्य को उनके पटीदारों के बीच हुए विवाद में फंसाया गया है, जबकि पत्रकार का उस विवाद से कोई लेना देना नहीं है। जिलाधिकारी राजेंद्र प्रसाद ने मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन के निर्देश पर भदोही जिले के ज्ञानपुर तहसील का सुबह निरीक्षण किया। निरीक्षण में पांच कर्मचारी नदारत मिले हैं, जिसमें उषा देवी, लालचंद राम, अमित जायसवाल, संकल्प मौर्य व विजय शंकर गैर हाजिर रहे। डीएम ने एसडीएम को निर्देश दिया है कि इन पांचों कर्मचारियों का स्पष्टीकरण एक सप्ताह के अंदर उपलब्ध कराएं। डीएम ने कहा कि प्रत्येक दिवसों में 10 बजे हर हाल में अधिकारी व कर्मचारी अपने अपने कार्यालय में मौजूद रहे। अनुपस्थित पाए जाने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। भदोही शहर के आलमपुर नई बस्ती मोहल्ले में उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक ई रिक्शा मोहल्ले की बदहाल सड़क व सामने अचानक एक बाइक आ जाने के कारण फरीदन पोखरे में जा घुसा। ई रिक्शा चालक आलमपुर नई बस्ती से चौरी रोड के लिए निकला था, जिसमें चालक के अलावा एक सवारी बैठी हुई थी। ई रिक्शा स्कूल मोड़ के समीप पहुंचा ही था कि तभी एक बाइक सामने आ गई। मोहल्ले वासियों के मुताबिक सड़क बेहद बदहाल है, जिसके चलते ई रिक्शा फरीदन पोखरे में जा घुसा। गनीमत थी कि मोहल्ले के कैफ, इंसाफ, सानू अली हुसैन व समझ जैसे साहसी युवकों के सहयोग से तुरंत ई रिक्शा को बाहर निकाला गया। भदोही जिले के गोपीगंज कोतवाली इलाके के कौलापुर के समीप गत दिनों बाइक सवार बदमाशों ने अपने पति के साथ बाइक से जा रही महिला के गले से मंगलसूत्र छीनकर भाग खड़े हुए थे। इन बदमाशों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस टीम जुटी हुई है। इसी मामले को लेकर बुधवार को गोपीगंज पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर बिरनई व कोइरौना थाना क्षेत्र के इटहरा गांव से दो लोगों को पूछताछ के लिए पुलिस ने हिरासत में लिया है।
भदोही जिले के सुरियावा विकासखंड परिसर के सभागार में बुधवार को बीडीओ जयकेश त्रिपाठी के नेतृत्व में बैंक प्रबंधकों संग बैठक की, जिसमें ज्ञानपुर के बैंक प्रबंधक उमेश कुमार सहित तमाम प्रबंधक मौजूद रहे। बैठक में कहा कि किसानों को किसी भी प्रकार की दिक्कत व कठिनाई न हो, छोटे मझोले काश्तकारों को कृषि लोन, पशु लोन, मुर्गी व्यवसाय आदि के बारे में सिलसिलेवार जानकारी दी। इस मौके पर कई बैंकों के शाखा प्रबंधक मौजूद रहे। भदोही में हिंदू समाज पार्टी के राष्ट्रीय धर्माध्यक्ष योगी सरोजनाथ व हिंदूवादी नेता स्वर्गीय कमलेश तिवारी के पुत्र ऋषि तिवारी का जबरदस्त स्वागत किया गया। इस मौके पर राष्ट्रीय ब्राह्मण युवजन सभा के जिलाध्यक्ष पंडित अमरीश तिवारी ने मुख्य अतिथियों का स्वागत किया और हिंदूवादी नेता बलिदानी पंडित कमलेश तिवारी को नमन किया। साथ ही हिंदू समाज पार्टी के जिला अध्यक्ष पद पर पंडित विपिन तिवारी को मनोनीत किया गया। भदोही जिले में बुधवार को नौ और संक्रमित मरीज पाए गए हैं। अब संक्रमितों की संख्या तेरह सौ नवासी पहुंच गई है। याकूबपुर ग्राम सभा में संक्रमित मरीज मिलने के बाद ग्राम प्रधान ने गांव के रास्ते पर बैरिकेडिंग करा दिया है। बुधवार को जिन संक्रमितों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, उसमें ज्ञानपुर की एक सैंतालीस वर्षीय महिला, सारीपुर का एक इकतीस वर्षीय व्यक्ति, सीएससी भदोही का एक छप्पन वर्षीय व्यक्ति व अड़तालीस वर्षीय व्यक्ति के अलावा सीएससी सुरियावा का एक छब्बीस वर्षीय युवक, भदोही के जमनीपुर का साठ वर्षीय व्यक्ति, मूसी का उनतालीस वर्षीय व्यक्ति, औराई का चालीस वर्षीय व्यक्ति व ज्ञानपुर के चकवा चंडेल का एक साठ वर्षीय व्यक्ति शामिल है। भाइयों बहनों, अगर SATYAM NEWS WEB TV की खबरें अच्छी लगी हों तो शेयर करें और लाइक व कमेंट कर हमारी टीम का हौसला बढ़ाएं। साथ ही चैनल पर फ्लैश हो रहे नंबरों पर अपने आसपास की खबरों को हमें बताएं। अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।